Hello guys, welcome back to my channel Shine with Nikhil में। तो आप सब कोई कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप सब कोई अच्छे होंगे। आज मैं इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें आप लोगों से मैं शेयर करना चाहता हूं कि आप मेरे चैनल पे तो आते हैं वीडियो देखते देखने के लिए, पर आप देख के चले जाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ उसमें मेरे चैनल को subscribe कीजिए, ठीक है, ताकि आपको आगे इसी टाइप के अच्छे अच्छे नॉलेजेबल वीडियो मिलेंगे। तो फिर आज टॉपिक स्टार्ट करते हैं, फ्रांस की राज्य क्रांति। इससे पहले मैंने आपको फ्रांस की राज्य क्रांति से पहले का यूरोप का इतिहास क्या रहा था, फ्रांस French Revolution से थोड़ा पहले, तो उसके बारे में मैंने डिस्कस किया हुआ है। तो इससे पहले आप वो वीडियो देखिए ताकि आपको French Revolution समझ में आ जाए, ठीक है। तो फ्रांस की राज क्रांति कब हुई थी? तो 1789 में हुई थी। बेसिकली हम इसमें क्या देखेंगे कि हमारे French Revolution जो हुआ था वो उसमें क्या-क्या कारण रहे उसके राज्य क्रांति होने के पीछे, क्योंकि बहुत सारे क्रांति के पीछे कोई ना कोई कारण होता है और युद्ध के पीछे भी कोई ना कोई कारण होता है। तो हम आज देखेंगे इसी का क्या कारण रहा था, ठीक है। मैंने कारण को डिवाइड कर दिया है राजनीतिक कारण में, सामाजिक कारण, आर्थिक कारण, बौद्धिक कारण और तत्कालिक कारण, ठीक है। ये पांचों कारण को मैं एकदम डिटेल में डिस्कस करूंगा और क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा कि आपको कैसे French Revolution हुआ था, ठीक है, और क्या-क्या उनके बीच में समस्याएं हुई थी, ठीक है। तो सबसे पहले एक परिचय देख लेते हैं कि 1789 का Revolution क्यों हुआ और ये Revolution में क्या घटना घटी थी। तो बेसिकली ये एक असंतोष का जो आपका, क्या मैं इसको कह सकूँ कि आप जो मनुष्य को आप अगर किसी हद तक आप प्रताड़ित करोगे तो वो असहनीय हो जाता है, और वो जब असहनीय हो जाता है तो एक युद्ध का रूप ले लेता है। तो वही French Revolution में हुआ। जो भी राजा आए वे एकदम निरंकुश थे और शासन पद्धति उनकी बहुत ही ख़राब थी और वे लोग शासन अपने हिसाब से चला रहे थे और अपने फ़ायदे के लिए चला रहे थे। इसी प्रकार वहाँ के सामंत वर्ग जो पैसे वाले वर्ग थे वो भी शोषण कर रहे थे और भ्रष्टाचार इतना फैल गया था कि लोगों का जीना बहुत मुश्किल हो गया था। इस क्रांति से, जो कि एग्जाम में भी बहुत इसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछ देते हैं, डायरेक्ट एकदम आता है कि फ्रांस की राज क्रांति में तीन वो वर्ड्स जो ओरिजिनेट हुए थे, तो वो तीन वर्ड्स थे स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, ठीक है। ये तीन वर्ड French Revolution से ही आपका जनरेट हुआ था और ये तीनों वर्ड इसी के, इसी युद्ध से आप, आ, मतलब क्रांति से निकले थे, ठीक है। तो सबसे पहला हम कारण देखेंगे राजनीतिक कारण, ठीक है। इसका क्या फ्रांस की राज क्रांति में राजनीतिक क्या कारण रहा होगा जो ये युद्ध हुआ, ठीक है।
तो पहला पॉइंट है निरंकुश राजतंत्र। अब मैं जो ये पॉइंट दिया हूँ निरंकुश राजतंत्र, उससे आप समझ सकते हैं कि कैसे कोई निरंकुश हो सकता है और उसके निरंकुशता के कारण एक क्रांति हो सकती है। तो क्या हुआ, फ्रांस में बुर्बो वंश का शासन चलता आ रहा था, ठीक है, और वो शासनकाल वो लोग अपने हिसाब से चला रहे थे। सबसे पहले लुइस चौदहवां आया था, वो बहुत ही लड़ाकू प्रवृत्ति का था, मतलब एक तरह का से वो लड़ाई में ही ज़्यादा ध्यान अपना व्यतीत रखता था और अपने राज्य को फैलाना चाहता था। बट राज्य तो फैला देगा, बट उसको संगठित भी तो करना चाहिए कि आप, आप मान लीजिए अपना घर को बनाते जा रहे हैं, बनाते जा रहे हैं, पर उसमें सामान भी तो लाइए तब ना वो घर, घर बनेगा। तो वो, वो चीज़ नहीं हो पा रहा था वो, ठीक है। तो वो राज्य को फैला रहा था, बट उसकी राज्य सीमा तो बढ़ रही थी, बट राज्य सीमा को वो कंट्रोल करने का पावर उसके हाथ से जा रहा था, ठीक है। ये लुइस फोर्टीनवा का है। और लुइस उसके बाद उसके आ, मतलब पतन होने के बाद लुइस पंद्रहवां आया। उसके बाद वो भी, वो तो इससे भी ज़्यादा ख़राब था, लुइस चौदहवां से भी ज़्यादा ख़राब था वो। वो न शासन करने अच्छा से जानता था और ना ही वो एक आ, मतलब कर व्यवस्था भी ठीक से नहीं रख पा रहा था, ठीक है। यही एक निरंकुश शासन था फ्रांस में। फिर आइए इसका दूसरा पॉइंट, अयोग्य राजा। अब आपको सीधा से पता चल जाता है कि अयोग्य राजा का यहाँ क्या मतलब चल, चल रहा है कि राजा लोग वहाँ के जितने भी राजा हुए वे सारे अयोग्य ही थे, ठीक है। तो अयोग्य राजा से समझ में आ रहा है कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था लुइस पंद्रहवां का, जो एकदम ही अयोग्य था। उसके बाद लुइस सिक्सटीन जो आया था वो तो अपनी पूरी पत्नी के ही बातों पे चलता था, जो उसकी पत्नी बोलती थी वही वो करते जाता था, और उसकी पत्नी पे बहकावे पे वो मंत्रियों को भी निरास्त कर देता था अपने सभा से। तो ये अयोग्य आपका राजा था फ्रांस में, जो कि एक कारण बना आपका French Revolution में, ठीक है। अब आ जाइए छठ से तीसरा पॉइंट पे, भ्रष्ट नौकरशाही तथा व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अभाव। क्या हुआ कि आपका वहाँ के जो राज्यसभा, वहाँ के जो सभा के आपका फ्रेंच का, फ्रेंच में जो आपका सभा होते थे, राजा के साथ जो बैठते थे अधिकारी, वे लोग भी भ्रष्ट होते जा रहे थे, वे लोग घुसखोरी कर रहे थे, पैसा लेके काम कर रहे थे। उसके बाद आपका स्वतंत्रता का अभाव था, क्योंकि लोगों को स्वतंत्रता से जीने का हक भी छिन गया था, क्योंकि वो लोग कर की बोझ में इतना दब गए थे कि उन्हें मतलब एक जिंदा लाश की तरह वहाँ पे व्यवहार किया जाता था, ठीक है। पैसे की कमी हो गई थी, खाने की भी कमी हो गई थी। तो ये सब एक प्रशासन अगर भ्रष्ट हो जाती है तो ये सब आपका कमी जाहिर सी बात है आपको देखने को मिलेगी ही। अब आ जाइए दूसरा सबसे आ, मैं समझता हूँ कि ये समाज से ही रिलेटेड है तो इम्पोर्टेंट ही है, राज्य क्रांति को के सामाजिक कारण। क्या समाज में क्या कारण रहे थे ये आप देख लीजिए। तो समाज आपका तीन वर्गों में विभक्त था। पहला वर्ग था पादरी वर्ग, दूसरा था सामंत वर्ग और तीसरा था मजदूर और दस्तकार वर्ग, ठीक है।
तो मैं ये तीनों को एकदम डिटेल में बता देता हूँ। सबसे पहले पादरी वर्ग। पादरी वर्ग में वही आते थे जो राजा को सलाह देते थे, पूजा पाठ करवाते थे, जो चर्च में पूजा पाठ करते कराते थे, और वे लोग एक उच्च स्थान को ग्रहण करते थे, मतलब बड़े-बड़े स्थानों पे वे विराजमान रहते थे और उन्हें कर से भी बहुत ज़्यादा छूट मिली हुई थी, जिसके कारण सारा बोझ किस पे आ गया था, मजदूर और दस्तकार वर्ग पे आ गया था, ठीक है। अब मैंने देखिए आपको पॉइंट पूरा यहाँ पे लिख दिया है ताकि मैं लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं एक ओवरऑल आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ ताकि आपको एक समझ में आ जाए, ठीक है। उसके बाद आप पढ़ लीजिए और फिर नोट्स बना तो बना लीजिए, मैंने तो नोट्स दिया ही हुआ है। सामंत वर्ग क्या हुआ, सामंत वर्ग में वही वर्ग आते थे जो बिजनेस वगैरह करते थे और जिनका पॉलिटिकल पावर में भी हाथ था और आपका बिजनेस में भी हाथ ज़्यादा था। वही लोग अपने आ, क्या बोले राजा को वित्तीय सहायता भी करते थे ताकि राजा अपना शासन चला सके, और वे लोग अपने आ, अपना पर्सनल सैनिक लोग भी रखो रखते थे ताकि वे लोग का सुरक्षा भी हो सके। और वे लोग पूरा समाज को पूरा भ्रष्ट करके रख दिए थे, क्योंकि वे लोग ना कर देते थे और ना ही कुछ सहायता करते थे शासन पद्धति में। और क्या हो, होता था उन लोगों के द्वारा कि वे लोग शोषण करते थे अपने से नीचे वर्गों का। इससे सबसे बड़ा असमानता फैल रहा था। और फ्रांस की क्रांति में एक यहाँ आपको मैंने तीन वर्ड बताया था, उसमें से एक था आपका समानता भी याद करिए, और वह समानता के लिए भी वे लोग युद्ध किए इसी की वजह से। अब लास्ट है आपका ये दस्तकार वर्ग, ठीक है। दस्तकार वर्ग में आपका आ जाते हैं मजदूर वर्ग, ठीक है। मजदूरों में से आपका मेरा कहने का मतलब है कि वैसे मजदूर जो कि सिर्फ टैक्स भर रहे हैं, टैक्स भरते ही जा रहे हैं, भरते ही जा रहे हैं, और वे लोग कर्ज में दबते जा रहे हैं, काम कर रहे हैं बट उनको इतना प्रॉफिट भी नहीं मिल रहा है, और वे लोग इसी प्रकार दबते गए और लास्ट में उन लोगों के पास कोई उपाय नहीं रहा और लास्ट में वे लोगों ने एक क्रांति का ही रूप दिया इस French Revolution को, ठीक है। वही हुआ है। रोटी, रोटी की कमी होने लगी थी फ्रेंच में। और एक तो स्टेटमेंट वहाँ के रानी एंटोनियो ने क्या कहा था, लुई सिक्सटीन की पत्नी ने, कि, कि अगर लोगों के पास रोटी खाने के पैसे नहीं है तो वो लोग ब्रेड खाएं, और उसको इतना भी नहीं पता था कि रोटी से महंगा वहाँ ब्रेड होता है। बताइए, ब्रेड और केक खाने के लिए बोल रही थी, तो जाहिर सी बात है एक रेवोल्यूशन होगा ही, ठीक है। अब आ जाइए तीसरा पॉइंट में, राज्य, राज्य क्रांति के आर्थिक कारण, इकोनॉमिक क्राइसिस क्या हुआ था वहाँ पे, तो मैं उसे मैं बताऊंगा। और जो सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस वहाँ हुआ था कि कर व्यवस्था वहाँ पे एक समान नहीं थी, सबसे बड़ा पॉइंट है। और पूरा आर्थिक कारण में एक यही ऐसा पॉइंट है जो आपका पूरा आर्थिक कारण को कंप्लीट कर देता है। आर्थिक कारण में आपको यही था कि कर व्यवस्था पूरा असमान था, ज़्यादा कर देना पड़ता, ज़्यादा क्या मैं कह सकूँ नाइन्टी परसेंट कर देते थे आपके तीसरा वर्ग जो मजदूर वर्ग थे। और क्रांति इसी के वजह से ही आपका थर्ड जो ग्रुप था वही क्रांति का सबसे इम्पोर्टेंट रोल निभाया और उसी ने क्रांति को आगे बढ़ाया। क्योंकि कर आप देखिए, आप मान लीजिए कुछ कमा रहे हैं और आपका seventy to eighty percent ninety percent आपका कर पे चला जा रहा है और टेन परसेंट आपके घर पे रह रहा है, तो आप क्या मजदूरी करिएगा और क्या खाइएगा। तो यही हो रहा था फ्रेंच में, ठीक है।
French Revolution में, ठीक है। अब क्या हुआ था कि आपका मैंने बताया था लुइस फोर्टीन का भी वही हाल था कि राज्य को विस्तार कर दिया और वहाँ का कर प्रणाली को बढ़िया से नहीं कर पाया, मतलब कोई भी सिस्टम को आप वो एक व्यवस्थित ढंग से नहीं रख पाया था, एक सिस्टमेटिक ढंग से वो नहीं रख पाया था, ठीक है। और वहाँ का दो, दोषपूर्ण अर्ध विभाजन था, जैसे मैंने आपको बताया कि कैसे कर व्यवस्था जो आपका बहुत ही ज़्यादा अव्यवस्थित थी, मतलब पूरा अनसिस्टमेटिक ढंग से चल रहा था, ठीक है। और वहाँ के जो सामंत वर्ग थे वो लोग तो एक आ, अलग ही पद्धति के थे और ना कर देते थे और ऊपर से दूसरे उसे कर लेते थे, ठीक है। अब आ जाइए चौथा, जो ये भी एक इम्पोर्टेंट है, जो ये क्रांति शुरुआत होने का एक आपका कारण बना, जो बौद्धिक कारण। और इसमें सबसे तीन राइटर जो मैंने सेलेक्ट किया था और वो तीन राइटर बहुत ही इम्पोर्टेंट है इस रेवोल्यूशन के लिए, तो वे थे मॉन्टेस्क्यू पहला। मॉन्टेस्क्यू एक सामान्य वर्ग का व्यक्ति था जो कि अब एक कुलीन परिवार पे जन्म लिया था और उसकी ज़िंदगी सामान्य ढंग से चल रही थी। इंग्लैंड में उसने अपने कुछ वर्ष बिताए थे और वहीं पे वे अपना उसकी जो इंग्लैंड का शासन व्यवस्था था उसको देख के वो बहुत प्रभावित हुआ था, ठीक है। उसने अपनी एक बुक लिखी थी द स्पिरिट ऑफ लॉ। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा आपको कि द स्पिरिट ऑफ लॉ किसने लिखी थी, तो आपको डायरेक्ट आंसर देना है, डायरेक्ट ऑप्शन में टिक मारना है मॉन्टेस्क्यू, ठीक है। तो इसने अपने स्पिरिट ऑफ लॉ में बताया था कि कैसे एक शासन को चलाया जाता है और उसने इस बुक को फ्रेंच फ्रेंच के लोगों ने इस बुक से बहुत ही प्रभावित हुए थे और वे लोग इसको बुक को फॉलो भी करते थे ताकि उन्हें एक शासन पद्धति के बारे में पता चले। और मॉन्टेस्क्यू ने अपने अपने विचार को व्यक्त किया और French Revolution में लोगों को एक भड़काऊ टाइप से होता है, जो अग्नि अंदर से आता है, वो लोग को अंदर लाया, ठीक है। अब आपका दूसरा आ जाता है राइटर वॉल्टेयर। वॉल्टेयर भी वैसे ही थे जैसे मॉन्टेस्क्यू थे। और वॉल्टेयर का वो एक दक्ष पत्रकार था और व्यंग्यकार था। क्या था? व्यंग्यकार था। वह जनतंत्र में विश्वास नहीं रखता था और चर्च में काफ़ी चिढ़ा था। वो चर्च से काफ़ी चिढ़ा था क्योंकि चर्च में पादरी वर्ग थे और वे पादरी वर्ग सारे व्यवस्था को अपने हाथ में रखे हुए थे और वे चाहता था कि एक समानता, इसने इसका इनका मानना था वाल्टेयर कि एक समान जन का ये हो, वहाँ पे स्थापना हो, ठीक है। किसका हो? तो समान जन का वहाँ पे एक स्थापना हो। और वैसा ही वो चाहने के लिए ही ये अपने मतलब राइटिंग करने लगे, लिखने लगे, अपने पत्रिकाओं को प्रकाशित करने लगे ताकि लोग इनको पढ़ें और वे लोग जानें। एक आप एक बार पढ़ लीजिएगा ताकि आपको बहुत अच्छे से जानकारी मिल जाएगा। और तीसरा आ जाइए रूसो। रूसो का जन्म एक साधारण परिवार में हुआ था। उसकी शिक्षा दीक्षा ये बहुत साधारण हुई थी, ठीक है। वे उसके तर्क के आधार पर फ्रांस फ्रांस की पुरातन व्यवस्था की धज्जियाँ उड़ गई थी। अब धज्जी उसने पूरा धज्जियाँ उड़ा दिया था। ऐसा वो लिखता था कि पूरा फ्रांस का जो व्यवस्था था उसके बारे में वो ऐसा लिखता था कि वहाँ का जो लोग पढ़ते थे वो पूरा समझ जाते थे कि ये एकदम सही लिख रहा है। और इसने एक अपने बुक को भी प्रकाशित किया था। ये आपको एग्जाम में ही पूछ सकता है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने हाईलाइट नहीं, नहीं किया है, बट आप देख लीजिए। सामाजिक समझौता मतलब सोशल कॉन्ट्रैक्ट, इनका एक पुस्तक है जो कि मानवीय प्रकृति के बारे में था और उसने इसको मार्केट में लाया और वे लोग जो लोग इनको फॉलो करते थे वो लोगों ने पढ़ा और क्रांति के लिए वे लोग उत्साहित हो गए। ठीक है, अब क्रांति के तात्कालिक कारण क्या रही? हर हर क्रांति को स्टार्ट होने में एक तात्कालिक कारण भी होता है। उसमें तात्कालिक कारण क्या था कि लोग अब आंदोलन करने के लिए उतारू हो गए थे। जनरल असेंबली की मीटिंग हुई, जनरल असेंबली की मीटिंग में भी कोई आपका कंक्लूजन नहीं निकला। तीसरा वर्ग को बैठने की इजाज़त नहीं थी, बस वहाँ में जो बहस हो रहा था वो सुनने के लिए वो लोगों को बस बुलाया गया था। उनका ना कोई डिमांड पूरा कर रहा कि, किया जा रहा था और ना कुछ उनका सजा सॉरी सलाह भी लिया जा रहा था। ठीक है, उससे क्या हुआ कि वो लोग में असंतोष फैला। उसके बाद क्या हुआ, वे लोग पेरिस की ओर बढ़ने लगे। तो किसी ने एक आदमी मतलब एक उन लोगों को सूचना मिली कि बेस्तिल, जो कि पेरिस का आपका प्रतीक माना जाता था, जहाँ कैदियों लोग को रखा जाता था, तो बेस्टिल बिल्डिंग को पता चला कि वहाँ पे बहुत सारे हथियार रखा हुआ है। और क्या हुआ कि वहाँ उन लोगों ने अटैक कर दिया और अटैक करने पे वहाँ मतलब ज़्यादा कुछ मिला तो नहीं उन लोगों को, बट उन लोगों ने उस पूरे बेस्टिल बिल्डिंग को जला के राख कर दिया। और उसके बाद वहाँ का जो प्रतीक माना जाता था, जो कि वहाँ का एक शासन का एक प्रतीक माना जाता था, उसे वो ध्वस्त ध्वस्त कर दिया। और उसके बाद इसी तरह आपका French Revolution का शुरुआत हो गया। तो आशा करता हूँ कि आपको French Revolution पूरा अच्छे से समझ आ गया होगा, क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। और अगर आपको कुछ डाउट होती हैं तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन पर आइए और अपने डाउट्स को लिख दीजिए। और आपको कोई टॉपिक चाहिए कि अगर किसी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए पार्टिकुलर, तो आप बोलिए, मैं आपका उस वीडियो रिलेटेड, आपका उस टॉपिक के रिलेटेड आपको उस वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, सो थैंक यू।